Hello friends, welcome to job fair channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन की तरफ से जो नोटिफिकेशन निकाली गई है उसके बारे में। ये जो आपकी सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अंडरटेकिंग है। यहाँ पर जो है वेरियस पोस्ट के ऊपर आपकी वैकेंसीज निकाली गई हैं। जो फर्स्ट वैकेंसी आपकी वो है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की, एटीन टोटल वैकेंसी यहाँ निकाली गई हैं, जिसमें एससी के लिए टू है, एसटी के लिए वन है, ओबीसी की फोर है, अनरिजर्व आपकी टेन है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए वन वैकेंसी रिजर्व है। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जो है उनके लिए भी वन वैकेंसी रिजर्व है। मैक्सिमम एज लिमिट है आपकी थर्टी ईयर्स। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वह है असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, फाइव टोटल वैकेंसी यहाँ निकाली गई है। ओबीसी के लिए वन है, अनरिजर्व आपकी फोर वैकेंसी है। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जो है उनके लिए वन वैकेंसी यहाँ रिजर्व रखी गई है। मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो है आपकी थर्टी ईयर्स। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो है अकाउंटेंट की, ट्वेंटी फोर टोटल वैकेंसी यहाँ निकाली गई है, जिसमें एससी के लिए फोर है, एसटी के लिए वन है, ओबीसी की सिक्स है, अनरिजर्व आपकी इलेवन है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए आपकी टू वैकेंसी रिजर्व है। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जो है उनके लिए भी टू वैकेंसी यहाँ रिजर्व रखी गई है। मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो है आपकी थर्टी ईयर्स। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो है सुपरिटेंडेंट जनरल की, इलेवन टोटल वैकेंसी यहाँ निकाली गई है, टेन अनरिजर्व है और वन वैकेंसी जो है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए रिजर्व है। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जो है उनके लिए भी वन वैकेंसी यहाँ रिजर्व रखी गई है। मैक्सिमम एज लिमिट है आपकी थर्टी ईयर्स। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वह है जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की, एट्टी वन टोटल यहाँ वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें एससी के लिए सेवनटीन है, एसटी के लिए फाइव है, ओबीसी की एटीन है और अनरिजर्व आपकी थर्टी थ्री है। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट जो है उनके लिए एट वैकेंसी यहाँ रिजर्व रखी गई है। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए फोर वैकेंसी है और मैक्सिमम एज लिमिट जो रखी गई है वो है आपकी twenty eight years. Next vacancy जो है वो है आपकी स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव के अंडर लद्दाख और नॉर्थ ईस्ट इंडिया के लिए, नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स के लिए ये वैकेंसी, जिसमें सुपरिटेंडेंट जनरल की नॉर्थ ईस्ट स्टेट के लिए टू वैकेंसीज हैं और मैक्सिमम एज लिमिट थर्टी रखी गई है। दोनों की दोनों वैकेंसी जो है वो अनरिजर्व है। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो technical assistant north east state के लिए है, टेन टोटल वैकेंसी है, जिसमें एससी के लिए वन है, एसटी के लिए वन है, ओबीसी की टू है, अनरिजर्व फाइव है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट जो है उनके लिए वन वैकेंसी यहाँ रिजर्व है। मैक्सिमम एज लिमिट जो है ट्वेंटी एट ईयर्स यहाँ रखी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी जो है जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट लद्दाख के लिए है, टू टोटल वैकेंसीज है, दोनों की दोनों वैकेंसी अनरिजर्व है। मैक्सिमम एज लिमिट आपकी रखी गई है twenty eight years, twenty eight years आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसेस है आपका, अगर आप पोस्ट कोड वन टू थ्री फोर जिसमें assistant engineer civil, assistant engineer electrical, accountant और सुपरिटेंडेंट जनरल की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तब आपका जो ऑनलाइन टेस्ट के अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके साथ ही आपका इंटरव्यू भी लिया जाएगा। अगर आप जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी सिर्फ आपकी। ये एप्लीकेशन फिलअप होना स्टार्ट होगी आपकी छब्बीस अगस्त दो हज़ार तेईस से। छब्बीस अगस्त दो हज़ार तेईस से आप इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट डेट जो है इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करने की वो है आपकी चौबीस सितंबर। चौबीस सितंबर जो है वो इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करने की आपकी लास्ट डेट है। और बाकी आपका जो ये है आपके कॉल लेटर हैं, ये दस दिन पहले आपको एग्ज़ाम से पहले आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। जो क्वालिफिकेशन यहाँ रखी गई है, अगर आप असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए भी आपके पास डिग्री होनी चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। अकाउंटेंट के लिए बी कॉम होनी चाहिए या फिर बी ए कॉमर्स होनी चाहिए या फिर चार्टर अकाउंटेंट या फिर कॉस्ट एंड वर्क अकाउंटेंट या S S accountant of Indian Audit and Account Department with three year experience in maintenance and auditing of India, auditing of account in industrial, commercial या फिर डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग में। थ्री ईयर का यहाँ पर मैक्सिमम आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए।
एंड मिनिमम एक्सपीरियंस जो है आपका सॉरी थ्री ईयर के आपका पास होना चाहिए अकाउंटेंट के लिए। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वह है सुपरिटेंडेंट जनरल की। इसके लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में। और next vacancy junior technical assistant है, इसके लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर में, या फिर डिग्री होनी चाहिए जूलॉजी में, केमिस्ट्री में या फिर बायो केमिस्ट्री में as one of the subject. यहाँ पर आपकी जो नेक्स्ट वैकेंसी है जो लद्दाख और नॉर्थ ईस्ट स्टेट के लिए हैं, वहाँ पर superintendent engineer general north east के लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए आपके पास किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, इंस्टीट्यूट से। नेक्स्ट वैकेंसी जो है junior technical assistant north east के लिए डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर में और डिग्री विथ जूलॉजी, केमिस्ट्री या biochemistry one of the subject होने चाहिए आपके। जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट लद्दाख के लिए भी आपके पास डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर में या फिर डिग्री होनी चाहिए विद जूलॉजी, केमिस्ट्री और biochemistry one of the subject होने चाहिए उसमें आपके पास। जो आपकी एज रखी गई है यहाँ पर, उसमें जो थर्टी ईयर या twenty eight year maximum age limit रखी गई है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, जैसे अगर आप S C S T category से हैं तो फाइव ईयर की एज रिलैक्सेशन है, ओ बी सी से है थ्री ईयर की, P W B D candidates हैं तो टेन ईयर की, एक्स सर्विस मैन है तो फाइव ईयर की, ex service man for the post of five six seven eight के लिए तो थ्री ईयर की, या अगर आप पर्सन है जो नाइनटीन एटी फोर राइट्स के दौरान इफेक्ट हुए थे तो फाइव ईयर की एज रिलैक्सेशन जो है आपको यहाँ प्रोवाइड की गई है। जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ रखी गई है वो रखी गई है आपकी, दो मिनट अभी हम चेक कर लेते हैं कि आपकी एप्लीकेशन फ़ीस क्या रख, क्या रखी गई है। एप्लीकेशन फ़ीस जो है आपकी, अगर आप मेल कैंडिडेट्स हैं unreserved E W S O B C category से, तब एट फिफ्टी रुपीज़ आपको एप्लीकेशन फ़ीस देनी है और इंटीमेशन चार्जेस जो है फोर हंड्रेड रुपीज़ हैं। तो इस तरह से टोटल आपको जो है बारह सौ पचास रुपये, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ जो है आपको एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे करनी है। अगर आप S C S T P W D या फिर एक्स सर्विस मैन या फिर वुमेन कैंडिडेट्स हैं किस, किसी भी कैटेगरी से, तब आपको किसी भी तरह की कोई एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी है। बस इंटीमेशन चार्जेस जो है फोर हंड्रेड रुपीज़ वो पे करनी है। इस तरह से आपकी टोटल एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो है आपकी फोर हंड्रेड रुपीज़। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ जाके आप इस नोटिफिकेशन को चेक कर लेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you and have a nice day.